हेलो दोस्तो मैं हूँ रानी और मैं आज आपको बताने जा रही हूँ फॉर्म और बचे हुए कपड़े का यूज इससे मैं बनाऊंगी एक पाउच जो हम किसी भी काम में यूज कर सकते हैं मेकप रखना टूथ प्रस रखना कहीं जा रहे हैं तो कोई भी समान पैक करने की का साम में आते हैं कई हमें छोटी-छोटी पाउच चाहिए होते हैं ऐसे तो मैं बनाने जा रही हूं मैं स्टार्ट करती हूं इसके लिए मुझे चाहिए यह फैब्रिक ऊपर रहेगा यह मेरा मैंने इसकट बनाया था उसका बचा हुए कपड़ा है और यह मैंने फॉर्म लि यह सब हमको जरूरत पढ़ेगी देखिए मैंने इसके लिए 12 सेंटीमीटर लंबा और 10 सेंटीमीटर चोड़ा कपड़ा दिया है और मैंने इसी साइज का फॉम और अस्तर का कपड़ा तीनों को बराबर बराबर कट कर लिया है अब हम इनको तीनों पर सिलाई लगा लेंगे ऐसे हैं चारू तरफ हम इसमें इसमें चारू तरफ अब मैं जो एक्स्ट्र कपड़ा है वो कट कर दूँगे जर अध्यान से कीजिए सिलाई ना कट जाए एक्स्ट्रा कपड़ा निकाल दिया है, अब हम इसमें जिप लगाएंगे, जिप को लगाने से पहले हम दोनों को अलग कर लेंगे, ऐसे, जिप हम उल्टी लगाएंगे, ऐसे, जिप को हम उल्टा लगाएंगे, ऐसे, ऐसे सिलाई डाल देंगे, इसमें, फिर हम सिलाई डाल के आपको बता दें, यह देखिए, मैंने उल्टी तरफ से जिप लगा दी है, अब हम ऐसे सिलाई करेंगे, इसको अंदर मोड के तो यह सीधी हो जाएगी, इस तरह से हमें अंदर मोड के इसमें लंबाई में सिलाई डाल दी है, देखो, मैं सिलाई डाल के दिखाती हूँ, यह देखिए हमारी चैन सीधी हो गई है, इसी तरह से हमने दूसरी तरफ भी त्रे लगानी है, देखिए, हम इसमें भी उल्टी जिप लगाएंगे, यह मैंने उल्टी पकड़ रखी है, ऐसे में इसमें भी उल्टी जिप लगा दूँगे, मैं सिलाई डाल की दिखाती है, इसको भी हम सीधा कर देंगे, और ऐसे सिलाई डाल देंगे, यह देखिए, मैंने दोनों तरफ जिप लगा ली है, अब हम क्या करेंगे, इसमें चेंड डाल देंगे, इसके लिए हमें क्या करना है, इसका एक तार निकालना है, और इसमें से भी निकालना है, जिससे हमारी जिप आसानी से डल जाए, देखिए, कर दो हमें overall देखिए, और देखिए ऑ्रिए्यों पह ढौत žास्ट एक कर दोना है, इसमें दोना है, इसमें आसानी से जिएए, जिससे हमार lingering करे आए, रह चभाए जाए, उसमें करेंगे, च्मारीयूजएए, यह थाँ बाने वहाए है, शबलlor देख़ प्रावा देखिए ये मैंने जिप डाल दी है ये मैंने जिप डाल दी है अब हम एक बार इसको जिप को पूरा निकाल देंगे ऐसे अब हम फिर से इसमें जिप डालेंगे जिससे ये बैल बंध हो जाए पूरा और सिल्ले में आसानी रहे है अब फिर से जिप डालेंगे ये दोनों तार पकड़के खेंच देंगे ऐसे थोड़ी दिपकत होती है डालने में कर दोने में जिप डाल दी है अब हम इसको उल्टा कर लेंगे ऐसे कर दोने अब मैं इस पर किनारी से शिलाई लगा दूंगी दोनों तरफ पिनारी पर अब आप स्लाई लगा दूंगी जी है डबल स्लाई कर दूंगी यह थोड़ा रफ कपड़ा था इसलिए मैंने ज्यादा सिलाई की है इसको मैं कट कर दूंगी एक्स्ट्र चैन भी मैं कट कर दूंगी यह तो रख को यहाद कर दूंगी जुए बच्पन एंगी एंग्स की की कट कर दूंगी इसी तरह में इस साइड भी स्लाई लवाओ होंगी झाल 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 इसको में भी डबल स्लाई करोंगे अब हम इसमें यह ट्राइंगिल बना लेंगे ऐसे और इसमें दो दो इंच पर सिलाई लगा देंगी मार्क करके इसे यह दो इंच यह तो हमारे यह बैग लुड़केगा नहीं सही से रख देंगे जहां रखा रहे ऐसे दो इंच पर मा मा कर दूँगी ऐसे ही में इस साइड भी करूंगे में ले अचे करной यह भी कर दफर सिला पृंगी हमें से लőह परल्वण सिलाला झाल्व overflow बभा यह बभाव्य आप चाहें तो यह कौने कट कर सकते हैं बढ़ना ऐसे भी चल जाएंगे इस तरह भी सिलाही लगा लेंगे हम इसको सिला करेंगे है कि यह हमारा पाउच बनके रेडी हो गया है इसे हम कई तरह से यूच कर सकते हैं पैंसिल पाउच भी रख सकते सेविंग पाउच भी बना सकते हैं और अपना मेकप पाउच भी बना सकते हैं सफर में जाने के लिए सुद्धा रहती है सामान होता है तो जगह कम घेरते हैं थेंक यू फॉर वाचिंग अगर आपको हमारा वीडियो पशंद आया है तो सब्सक्राइब करना न भूले